हाई गाईज कैसा आप लोग वीडियो में हम केमिकल कानेटिक से क्वेस्चन कर रहे हैं जो कि जेए में जैनुवरी 2024 अटेंट में आए गए थे ओके सो चैप्टर वाइज प्लेडिस्ट गाईज बनी भी है और इसके पिछली येर्स के भी मैं अल्रेडी अप्लोड कर चुँ में ये दी भी है तीन और रेट अकोडिंग ली दिये है तो ओडर ओफ दरियेक्शन इस गाईज देगे जो नॉर्मली फर एक्जाम्बल इसमें ही और इसकी बात करूँ क्यों कि ही एक ही रियक्टेंट है तो इसके अकोडिंग अगर मैं कहूं कि रेट ओफ रियक्शन क्या हो सकता है तो k equals to a n जहांपे a क्या हो गया आपका h i हो गया a क्या होता है basically reactant तो आपको इसको ऐसे लिख सकते हो कि h i की power n now n जो यहांपे है n is the order of the reaction k is आपका rate constant और आपका rate of reaction बस सिंपल है तीन तीन वैल्यू रख लो अब डिवाइड करके कर लो ओके सबसे पहले 7.5 जो rate दिया हुआ है इसकी value गार आप रखते हो ओके तो इसके according k तो rate constant है वो तो constant रहता है तो इसको k रख लो h i याने concentration इसकी first में जब rate यह है तो क्या दिवी है 0.005 ओके यह concentration होगी और इसकी power होगी n divided by डिवाइड कर दिया मैंने अब ना divide ना समझ मा रहा हो तो यह समझो कि यह होगी equation 1 दूसरी में आपने यह third 3 वाली second equation है तो आपने 3.0 into 10 power minus 3 equals to k into 0.01 की power n यह होगी equation 2 correct equation 1 को 2 से divide कर दो होगर आप तो क्या जाएगा 7.5 into 10 power minus 4 divided by 3.0 into 10 power minus 3 k 0.005 की power n और divide by k into 0.01 की power n correct k से k cancel out हो गया इसको जब आप पूरे को solve करोगे इसको क्या आ जाएगा इधर यह जो पूरा हो जाएगा देखिए 1 divided by 4 equals to 1 की power 2 की power whole n कैसे देखिए यह तो 0 हो जाएगा न पॉइंट से 0.52 जा 10 यह तो 1 by 2 की power n यहीं से आ गया और इसको करोगे तो 1 by 4 आ जाएगा है ना तो ना हो अगर आपको इसमें दिखी रहा होगा यह है कि आब कि 1 by 2 square लिख सकते हो 1 by 4 को आप और 1 by 2 की power n तो n की value क्या होगी यह compare करें 2 तो तो दिस इस a second order reaction यह order of the reaction is 2. next question देखते हैं time required for completion of 99.9% of a first order reaction is times of half life basically t half की terms में बताना है okay so देखिए first order reactions के लिए we know कि t is equals to 2.303 divided by k log of a upon a minus x correct now a क्या होता है आपे is initial concentration okay अगर concentration की terms में अगर हम मैं reaction मान के चलूँ and a minus x क्या हो गया कि whatever is left at time t suppose कोई reaction हुई है वो t seconds के लिए हुई है तो जो की initially for example a को मैं b o plus a मान के चल रहा हूँ तो initially इसकी concentration अगर a थी तो after time t इसमें let just say की a minus x गट गया x x बन गया तो मैं क्या कहता हूँ जितना left हुआ left of reaction याने a minus वो यह होता है ओके अगर जिसमें आपको थोड़ा बहुत confusion होता हो तो अब इस case में बस आपको क्या रखना है t half की value दीवे 3.99 की निकालनी है तो t 99.9% जब completion की बात करते हो तो 2.303 upon k तो ही log off let's just say कि initial concentration आपकी 100 थी इन questions में guys देखे ए मान लो अभी इसका fraction निकाल के कर सकते हो लेकिन 100 अगर आप में मान के चलते हो ना तो आसान हो जाता है questions को solve करने में इनिशेल गर में 100 मान लो 99.9% completion हो गई याने 99.9% of 100 कितना हो जाता है 99.9 तो इससे आपको आसान ही पड़ जाती है okay so let's just say कि initial अगर concentration में दी 100 थी तो बचा कितना 100 तो initial थी x याने कितना घट गया 99.9 okay similarly t half क्या है t half को 50% लिख लो चाहे या t half एक ही बात है तो 2.03 अपके इसको वैसे भी कर सकते हो लेकिन असान ही है ना log of 100 initial divide by 50 okay guys याने divide by 50 कैसे आगे 100 minus 50 complete हो गया तो 50 okay guys so बस अब इसमें क्या है इस दोनों reaction को divide कर दो यह तो पूरा cancel out हो गया तो t 99.9 percent of t half हो गया 50% तो log of 100 divided by यह हो जाएगा आपका 0.1 divided by log of 2 okay so यह हो जाएगा आपका log of 10 to the power 3 upon log 2 या भी 3 log 10 divided by log of 2 तो यह log 10 तो 1 हो गया याने 3 upon log 2 okay so यह हो गया t 99.9 percent of t half इसको इसकी terms में बताना है याने t 99.9 divided by t half equals to 3 upon log 2 की value हो जाएदी 0.301 तो roughly 0.3 मान लेके चलता हूं को यह 3 है उपर okay तो आगे 10 correct तो इसका मतलब क्या हो गया t 99.9 reaction जब हो रही है तो is equals to t 10 times of t half so इसका मतलब जो correct answer is 10. next mission देखते हैं for a reaction taking place in 3 steps at the same temperature overall rate constant k is this if ea1, ea2, ea3 are 40, 50 and 60 kJ per mole respectively the overall ea is now we know guys की k rate constant k is equals to a into e की power minus ea upon rt so बस यह दियावा है और यह निकालना है अब let's just say कि इसको k की आपको क्या दियावा है k1 into k2 divided by k3 अब इस k1 विया गयरा है निकालने शुरू करता है तो देखे k equals to k1 क्या हो जागा a1 into e की power minus ea1 upon rt फीक है ऐसे k2 क्या हो जाए इसको according a2 into e की power minus ea2 upon rt t same है temperature कोई इसमें difference नहीं है divided by a3 into e की power minus ea3 divided by rt ओके अब बस इसको आपको इस तरह से इसकी form में convert करना है तो k equals to क्या हो जागा a1 a2 upon a3 यह तो constant होगे e की power minus ea1 minus ea2 plus ea3 का whole divided by rt हो जागा arrange कर लिया और अगर मैं इसमें a1 a2 a3 लेके minus common लेलू तो ea1 plus ea2 minus ea3 divided by rt अब इसको इससे अगर compare करते हो तो a की value क्या होगी a की value तो होगी a1 a2 a3 और ea की value क्या होगी rt तो same ea की value क्या होगी overall ea1 plus ea2 minus ea3 समझा है अलग-अलग values दीवे add करके overall निकल जाएगा कैसे अब बस ea1 क्या है 40 plus 50 minus 60 हो गया यह क्या आगया आपका answer 30 kilo joule per mole ठीके guys straightforward question था बस थोड़ा सा आपको समझ माना चाहिए किस तरह आपको values use करने है तो final answer is 30 next question देखते हैं the half life of radio isotopic bromine 82 is 36 bromine 82 का जो half life है वो 36 hours दिया हुआ याने t a half equals to 36 hours the fraction which remain after one day is अब देखें after one day 36 hours हाफ है लेकिन यह कह रहा है कि एक दिन के बाद जब reaction होगी तो कितना रमीन हो जाएगा इस question ने पूछा गया है simple में आपको बताता हूँ fraction इस पर जरूर ध्यान लगना वैसे तो जो हमारी t की वल्ली क्या हो जाएगी first order देखें radio active reactions first order ही होते है तो t is equals to 2.303 upon k log of a upon a minus x लिखते हैं a क्या है initial concentration हो गया a minus x है जो after time t जो बचा ठीक है remaining वो a minus x तो अगर यह काया कि fraction which remains fraction अगर पूछाए which remains तो a minus x remains है fraction के लिए क्या हो जागा overall जो initial concentration थी a समझा है भाई यह 10 मेरा अगर suppose kg item बच रहा था तो मैंने कहा कि एग घंटे बाद मेरा सिर्फ 2 kg बचा तो मैं क्या कहूंगा कितना kg बचा तो 2 kg कितना fraction बचा यहाने 2 by 10 1 5th item बच गया जी अभी एक 1 5th item अभी समान बच रहा है हमारा यह बोलते है न तो यह a minus x by a की value निकालनी बेसिकली आपको अब देखे t half दियावा है तो यहाने t half is equals to 0.693 upon k for first order या फिर k equals to 0.693 divided by t half या 0.693 divided by 36 त्रीक है यह t half hours में यह जरूर दियाना और इस k की value यहां पर put कर दूंगर मैं यहां तो t is equals to 2.303 divided by 0.693 36 होगे है यहां पर log of a upon a minus x करेक्ट t क्या दियावा है वंडे ओके क्योंकि यहां 36 मेरा hours में है तो t अगर मेरा वंडे को hours में कैसे करोगे 24 hours तो 24 ले लिए समझ मागे न क्यों लिए हमने hours में को यह 36 hours में चल रहा था यहांने 2.303 upon 0.693 into 36 log of a upon a minus x ओके गाई अब इसको जब आपको कुल मिला के log of a upon a minus x निकालना है जो इसको इधर उधर लागे आपका हो जाएगा लगबग 4 into 0.693 divided by 6 into 2.303 और इसको जब calculate करोगे value आजाएगी 0.2006 ओके अब यह किसकी value है log of a upon a minus x दोनों तरफ एंटी लोग अगर मैं ले लूँ तो एंटी लोग करके तो a upon a minus x हो जाएगा इसका उधर क्या हो जाएगा एंटी लोग of 0.2006 गीवन है 1.587 निकालना क्या दा आपको fraction a minus x upon a उल्टा कर दो a minus x upon a क्या हो जाएगा 1 upon 1.587 और जिसकी value आप solve करोगे तो आजेगी 0.63011 10.012 में पुछावा है तो 63.011 10.012 या फिर roughly 63 into 10.012 अगर नियर सिंटीजर बोलता ना है तो 63 your final answer. next question देखते हैं the rate of first order reaction is this at 10 minutes and ये rate है at 20 minutes after initiation half life of the reaction is first order reaction के लिए rate क्या होता आपका k into a ये now also we know कि जो a की value क्या होती है a not into e की power minus kt तो इसको इसमें रख दूँ अगर मै rate is equals to k into a not into e की power minus kt ये formula होगा अब बस अब देखे values जब मेरा 10 minutes है तो rate क्या है 0.04 याने 0.04 rate to k into a not divided by e की power minus k fix है t होगा 10 minutes में है अच्छा ये points per second में दिया होगा है तो यहाँ पर into 60 कर दूँ 10 minutes को तो क्या हो जागा second में convert होगा just because यहाँ पर second में rate दिया होगा okay confuse मत होना again इन्हों नहीं काया कि 0.03 rate है जब मेरा minute 20 है तो e की power minus k into 20 into 60 इतना समन्माया गाइस ठीक है बस अब रिए इसको देखे question करने कहीं तरीक हो सकता है बस यह है कि आपको easy practice किसमें है यह divide कर दो तो क्या हो जागा 4 by 3 equals to e की power k into 1200 okay minus k into 600 okay देखी यह तो 6 to 12 होगे उपर आके plus मा आ जागा न यह तो 4 by 3 is equals to e की power 600 k ठीक है तो इसको क्या से लिख सकते हो 4 by 3 ln ln of 4 by 3 is equals to 600 k ठीक है नाओ इन्होंने क्या काया कि half life of the reaction is half life आपको बताना है इसमें reaction का तो we know कि जो t half क्या होता आपको ln 2 upon k ln 2 की value क्या होते है 0.693 इसको ln 2 लिख दो 0.693 लिख दो एक दी बाद है so t half क्या हो जागा ln 2 divided by k क्या है ln 4 by 3 divided by 600 okay so ln 4 by 3 into यह हो जागा 600 okay guys so बस इसको आपको solve करना है कैसे करोगे ln 2 को क्या लिख सकते हो 2.303 of log 2 into 600 divided by 2.303 log of 4 by 3 यह इससे cancel out हो गया again log of 2 into 600 divided by log of 4 minus log of 3 okay guys so देख एक कुल मिला के इसको जब आप पूरा solve करोगे reactions को इस formula को तो value क्या जाएगे आपकी t half equals to 600 into 0.301 divided by 0.602 minus 0.4771 so यहां पर अब further जब इसको solve करते हो तो t half will be equals to 600 into 2.4099 और यह सब किस में है seconds में आ रहा है ठीक क्यों को कि हमने initially seconds में convert कर लिया था अब answer पूछा है minute में तो divided by 60 कर दूँगा तो क्या हो जाएगा minute तो क्या हो जाएगा okay तो t half is equals to 24.099 minute या round off में करोगे तो 24 minutes I hope guys आपको questions समझ में आपको straight forward होड़ता है बद्धान से देखने की ज़रोता है ठीक है next question देखते है NO2 required for a reaction is produced by decomposition of N2O5 in CCL4 as by given equation so यह देखे equation देदी इनोंने initial concentration of N2O5 दीवी है is 3 per mole per liter and it is यह after 30 minutes rate of formation of NO2 पूछावा है ठीक है देखे we know कि जब भी आप rate of reactions निकालते हो तो यह क्या हो जाता है कि equals to minus half याने यह जो कोफिशेंट है minus की क्योंकि decrease होगा आपका reactant change in concentration of N2O divided by del T correct is equals to क्या होता 1Y4 यह positive में change in concentration of NO divided by del T change in concentration divided by 1 upon 1 तो 1 ही हो गया change in concentration of O2 divided by del T okay आप क्योंकि इसमें concentration दी वी है तो आप confused नहीं होना है कि gaseous है तो आपने pressure क्यों नहीं लिया वगयर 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 ठीक है जो questions में दिये वह है उसके coding आपको चलना है ठीक है अब देखें यह तो आपकी main equation हो गई अब इसमें आपको एक चीज देना है देखें guys rate of reactions तो जब आप निकाल रहे हो तो minus half यह यह पूरा का पूरा है या फिर यह पूरा पूरा है या यह पूरा है लेकिन जब मैं rate of decreasing decrease यह है ना या rate of reduction of N2O तो पूछ निकालना N2O5 निकालना चाहरा हो गर N2O5 तो यह सिर्फ और सिर्फ del N2O5 divided by del T है किस rate से decrease हो रहे है और जैसे इस question में पूछा है rate of formation of NO2 तो rate of formation of NO2 क्या हो जाएगा यह हो है ना याने del NO2 divided by del T यह 1 by 4 से करोगे तो rate of reaction हो जाएगा इसलिए यह confused नहीं हो आपको क क्या निकालना समझाया है तो इसके according पहले तो rate of reaction क्या हो गया minus half del N2O5 divided by del T अब इसमें rate दिया वा है कि जब concentration 3 है and it is यह after 30 minutes तो rate of reaction क्या हो जाएगा कि minus half of change in concentration क्या हो गया पहले तो 2.75 हो गई minus 3 divided by किती 30 minutes में ठीक है 30 minutes में यह हो गया तो rate अगर मैं निकालूंगा तो moles per liter per minute में निकाल रहा हूँ 30 minutes में तो इसको अगर आप calculate करोगे यह आपकी 240 1 upon 240 mole per liter per minute ठीक है यह है rate पूरा का पूरा यह वाला तो अब अगर आपको यह पता लग गया है तो rate of formation या यह दुबारा से इस तरह से लिखूं कि rate of reaction है वो क्या है 1 by 4 of del NO2 divided by del T तो rate of formation of NO2 क्या हो गया del NO2 divided by del T 4 times of rate of reaction यह क्या है 4 into rate of reaction क्या है यह 1 upon 240 ठीक है तो यह क्या हो जागा 0.01666 moles per liter per minute तो बस इसको आप x की value निकालनी है 10.3 की form में तो यह हो जाएगा 16.66 into 10 power minus 3 moles per liter per minute या फिर इसको कैसे लिख सकते हो 17 16.6 है ना तो इसको round off में करके 17 कर सकते तो 17 will be your final answer next question देखते है integrated rate low equation for a first order gas phase reaction is given by जहाँ पर PI तो initial pressure PT is total pressure at time t देखे जब भी आपको सबसे पहले तो start करने से पहले आपको बता दू यह state for NCRT से उठाएवा है aims वगेरा की questions में भी आएवा है तो देखे PYQ जब आप करते हो यह no matter what की आपका exam किसकी practice कर रहे हो आपके यह सारे कर लेने चाहिए तो अब देखिए जब gas phase reactions की बात करता है तो जो आपको reaction दीवी है जैसे for example A plus B के बजाए 2B plus C दे दी है ना तो तब आपको यह मानके चलना है नहीं दीव है तो basic मानके चलो ठीक है समझ मैं है guys तो इस तरह से समझे तो let's just say कि initially T equals to 0 पे इसका P क्या है initial pressure हो गया PI यहाँ पर अब तक reaction initiate नहीं जब at time T suppose reaction में PI minus इसमें x pressure गड़िया जब हो इसका और again x और x बढ़ गया x x क्यों क्योंकि यहाँ 1 1 coefficient होगे इसके correct तो at temperature at time T sorry तो total pressure आपको क्या हो गया PT equals to PA plus PB plus PC यहाने A की वरे से जो pressure है time T पे B की वरे से जो pressure है C की वरे से तो यहाने PI minus x plus x plus x तो PT is equals to क्या हो गया PI plus x तो इससे मैं कह सकता हूँ x की value होगी मेरी PT minus PI सहमना है now अब यह देखिए x की value होगी मेरी PT minus PI ठीक है तो अगर मैं यहाँ पे value रखना चाहूँ PT minus PI की तो यह क्या हो जाएगी temperature T में एका क्या हो जाएगा PI minus PT plus PI यह minus कर दिया समना है याने 2PI minus PT और यह क्या हो गया PT minus PI अहीं हो गया PT minus PI तो यह हो गया आपका एक हम इतना समझ में है गाईज अब जब आपसे यह कहा गया है कि integrated rate equation क्या होगी तो आपको क्या use करना है obviously k is equals to 2.303 divided by t log of अब एक बात देखे गाईज log of किसका reactant की form में निकालता है reactant की form में initial pressure क्या था जब reaction start भी निवीती तो PI नीचे क्या लिखते है कितना pressure बचा किसका of a कितना pressure बचा of a at time t यानि ये तो 2 PI minus PT समझ में हागा इतना ठीक है तो ये क्या होगा PT यहीं लिएंगे क्योंकि a की वरी सही करते है P और C का तो नहीं रपता है इसमें कुछ तो PI minus PT तो देखोगे अगर आप इसमें जो आपका option number one है will be your final answer next question देखते है R equals to k a दियावा है यानि first order reaction है 50% of a is decomposed in t in 120 minutes यानि t 50% या t half life किता दियावा है 120 minutes okay time taken for 90% decomposition of a is t 90% निकालना है okay तो t 90% क्या होता है 2.303 divided by k log of a suppose initial में मान के चलना हो कि 100 था तो 90% reaction complete करने पर क्या हो जागा 90 by 100 minus 90 यानि 2.303 upon k log of 100 divided by 10 ये तो क्या हो जाएगा 10 हो गया तो log 10 1 2.303 upon k ये हो गया t 90% k की value अगर आपको पता लगगी तो हो जाएगा k की value का से निकलेगी यहाँ से so k is equals to 0.693 upon t half तो 0.693 divided by 120 आदेगे t ये minutes में पूछा है तो ये direct रख लोग 2.303 divided by 0.693 to 120 आदेगे तो जब आप इसको पूरे को solve करते हो तो आपका t 90% क्या आजाएगा 398.78 minutes और या round off करना रहे तो 3.99 minutes, correct? So 3.99 will be your final answer. I hope guys आपको समझाओगा बहुत straightforward question है guys. Now question देखते हैं, the ratio of carbon 14 to carbon 12 in a piece of wood is 1 by 8 part that of atmosphere. तो क्या दिया हो है कि जो आपका 14C divided by 12C है याने carbon 14 और carbon 12 का जो ratio है in wood, okay? दिहान से देखे guys आपको मैं explain करूँगा. इसमें actually मैं कहा क्या गया है? इस 1-8th of 14C divided by 12C of ratio किसमें atmosphere में और half-life dv है of carbon 14 5730 years. The age of wood sample is. देखाई जो ये question में कहा गया है न, ये basically जब हम carbon dating वगेरा जो आप ये करते हो न, उसका प्रोजी है. देखे क्या होता है, जो carbon 14 है, वो carbon 12 का एक radioactive isotope है हमें पता है, right? अब जो ये carbon 14 होता है, वो over time decay करता है. ठीक है, we know कि सब system carbon से बने वे हैं मिलके, तो लेकिन जो ये वाला particular isotope होता है, ये decay करता है over time. अब हम process क्या होता है, कि जो ये c14 और c12 का ratio है, c12 तो same है, c14 decay कर रहा है किसी में, तो क्या करते हैं, जैसे for example, question में wood दिया हुआ है, तो wood में c14 और c12 का ratio निकाल लेते हैं, और इसको compare करते हैं किसी दूसरे system से, जो हमें already known है, most of the time ये atmosphere की, जो c14 और c12 का ratio होता है, उससे compare क मतलब किसी भी system का, अगर आपको carbon dating निकालनी है, जैसे for example, इसमें wood दिया हुआ है, ठीक है, आप textile material ले लो, या कोई भी plant based या कुछ भी ले लिया आपने, ठीक है, उसमें आपका organic matter कितना remain है, वो निकालना है, तो आप क्या करो, उस matter में carbon 14 और c12 का ratio निकालो, और उसको जो कम value आ रही है, आपको उससे हिसाब सम एनलिसिस निकाल देते हैं, तो अगर मैं ये कहूँ कि let's just say, अब आई बारी, कि let's just say, initial जो मेरा concentration था, carbon 14, carbon 12 को कुछ मत सोचा, अभी सोचा, carbon content, carbon content मान के चलो, कि question में क्या दिया हुआ है, कि let's just say, ratio मतलो, अभी सो carbon content मान के चलो, मैं कह रहा हूँ कि जो carbon content है, of wood, क्या दिया हुआ है, one eight time of carbon content of atmosphere, ये मान के चलो, आपने, atmosphere का हम क्या कह रहा है, initial है, suppose, याने इस से decay कम हुआ है, समझ मैं है, याने carbon content of atmosphere, क्या है, eight times of carbon content of wood, याने, c, जो atmosphere में carbon content, वो obviously जादा है, तो मैं let's just say, ये करता हूँ, ये initial concentration थी, carbon की, and not, औ और final जो concentration बची, carbon की, वो ये हो गई, and final concentration, that is remained, remain, सहाँ है, तो ये है, remained, तो मैं क्या कह सकता हूँ, कि अगर, ये क्या होगी, n equals to, and not upon eight, correct, या फिर, and not upon n equals to, eight, now we know, कि अगर जब आपकी radioactivity उसकी reactions है, उसमें क्या होता, t is equals to 2.303 upon k log of n, initial amount क्या था, n not, और final कितना remained रहा, याने n, समझें, a upon a minus x लिखता हो, ये धियान रखना गाई, तो 2.303 upon k log of n not upon n क्या होगी, eight, ये होगी, आपकी t की value, अगर आपको यहां तक समझ में आ गया, तो आपको सब कुस समझ में आ गये, समझें, now we know, कि t half क्या value निकाल लिए, t half of carbon 14 क्या दिया हो है, 5730, याने 0.693 divided by k, तो k की value क्या होगी, 0.693 divided by 5730, years में है ये, इसमें रख दो आप, तो t is equals to 2.303 divided by 0.693, 5730 into, ये 2 की power 3 हो जागा, तो 3 log 2, correct गाईस, तो जब आप इस पूरे को log 2 के लिए 0.301 हो जाएगी, तो इस जब पूरे को solve करोगे, तो t की value क्या आ जाएगी आपकी, 3 into 5730 या 17190 years, okay, so I hope guys आपको जो basic चीज है, वो समझ मागे होगी, so जो correct आपका जो answer हो गया, वो क्या हो गया, 17190 years, next question देखते हैं, the following data were obtained during the first order, thermal decomposition of a gas A, at constant volume, और reaction ये दी विए इस बार, याने a को स्टो 2b प्लस c, ठीक, अब इन्होंने ये का है, कि at time t 0 पे, जो total pressure था, 0.1 है, याने t 0 पे क्या है, 0.1 इसका pressure है, इनका तो 0 0 हो जाएगा, obviously, जब time t हो गया, at t equals to, कितना 115 seconds पे, तो इसका जो total pressure है, pt, वो हो गया आपका, 0.28, let's just say, 0.1 minus x इसमें घड़िया, 2x बन गया इसमें, 2x क्यों, क्योंकि यहान 2 है, इसका coefficient और इसका हो गया x, तो total pressure at time t, क्या हो जाएगा, 0.1 minus x plus 2x plus x, जैने 0.1 plus 2x, और यह क्या दिया हुआ है, total pressure is 0.28, so 2x की value हो जाएगी, 0.28 minus 0.1, 0.18, x की value हो जाएगी, 0.09, यह समन्मा गया है, x की value क्या होगी, 0.09, अब आपको क्या निकालना है, rate constant of a reaction, rate constant of a reaction के लिए, k equals to क्या हो जाएगा, upon t, log of initial pressure क्या था, 0.1, pressure remained of a, after t क्या हो जाएगा, 0.1 minus x, ठीक है, अब बस 2.303 upon t क्या है, t तो obviously 115 है, तो directly क्लिक लिए आपके, और log of 0.1 divided, 0.1 minus x क्या है, 0.09, अब ही मैं इसको पूरे को solve करता हूँ, तो 0.1 divided by 0.01 हो जाएगा, यह कट गया log 10, तो यह पूरे को आप इधर log 10 लिख सकते हो, और पूरा क्या हो जाएगा, 1, यह 2.303 divided by 175, sorry, 115, 115 है न, इसको जब आप पूरे को करते हो, तो 0.02002 आजाएगा, पर सेकंड, तो आपको 10 लिख में निकालना है, तो 2.002 इंटू 10 लिख सेकंड या फिर 2 इंटू 10 लिख सेकंड, तो आपका आजाएगा, इसमें फाइनल आंसर, बहुत स्ट्रेंट को कन्फूजन होगा, कि मैंने फर्स्ट ओर क्यू ले लिया, रिय पर सेकंड इसकी यूनित है, समझ मैं है गाईज, इसी वज़े से, सो आप गाईज आपको इसन समझना हो, सो थैंक यू फो वाचिं गाईज, प्लीज लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें, थैंक यू, बाई